हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel ITI classes में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे ट्रेड थ्योरी इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक के कुछ और इम्पोर्टेंट MCQs की। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आप वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें और जितने भी MCQs की वीडियो हम आपको दे रहे हैं वो सभी आपकी चैप्टर वाइज हैं और ये सभी प्रश्न आपके प्रीवियस ईयर में पूछे जा चुके हैं। आप एग्ज़ाम पेपर यदि उठाकर देखेंगे तो आपको ये कहीं ना कहीं ज़रूर मिलेंगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे कि पहला प्रश्न है आपका कि डीसी जनरेटर का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने के लिए, दूसरा ऑप्शन है विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करने के लिए, तीसरा ऑप्शन है एसी को डीसी में बदलने के लिए और चौथा ऑप्शन है डीसी को एसी में बदलने के लिए। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा कि यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने के लिए आप डीसी जनरेटर का प्रयोग करते हैं। इसके बाद में सेकंड क्वेश्चन है आपका कि डीसी जनरेटर में आर्मेचर वाइंडिंग किस पदार्थ की बनी होती है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है ढलवा लोहे, दूसरा ऑप्शन है कास्ट स्टील, तीसरा ऑप्शन है कॉपर, चौथा ऑप्शन है कार्बन। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा कॉपर। इसके बाद में थर्ड क्वेश्चन है आपका कि अल्टरनेटर के मुख्य भाग होते हैं। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है स्टेटर बॉडी, दूसरा ऑप्शन है रोटर, तीसरा ऑप्शन है एक्साइटर, चौथा ऑप्शन है ये सभी। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा ये सभी। फोर्थ क्वेश्चन है आपका कि एसी जनरेटर के फील्ड होते हैं। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है स्टेशनरी, दूसरा ऑप्शन है रोटेटिंग टाइप, तीसरा ऑप्शन है ए व बी दोनों और चौथा ऑप्शन है आपका इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा ए व बी दोनों। इसके बाद फिफ्थ क्वेश्चन है आपका कि किसी अल्टरनेटर की ईएमएफ बढ़ानी हो तो ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है फील्ड को रेगुलेट करके फ्लक्स को बढ़ाते हैं, दूसरा ऑप्शन है वोल्टेज कम करके, तीसरा ऑप्शन है कैपेसिटर लगाकर और चौथा ऑप्शन है ये सभी। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा कि फील्ड को रेगुलेट करके फ्लक्स को बढ़ाते हैं। इसके बाद सिक्स क्वेश्चन है आपका कि एक्साइटर वह होता है। ऑप्शन इसमें आपको गिवन है। पहला ऑप्शन है जो रोटर को एक्साइट करता है, दूसरा ऑप्शन है जो रोटर तथा स्टेटर दोनों को एक्साइट करता है, तीसरा ऑप्शन है जो स्टेटर को एक्साइट करता है, या फिर चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा जो रोटर को एक्साइट करता है। इसके बाद में सेवेंथ क्वेश्चन है आपका कि अल्टरनेटर की रेटिंग होती है।
मतलब जो आप अल्टरनेटर की रीडिंग लेते हैं वो किस चीज़ में होती है। ऑप्शन इसमें आपको गिवन है, पहला ऑप्शन है किलोवाट में, दूसरा ऑप्शन है हॉर्स पावर में, तीसरा ऑप्शन है किलो वोल्ट एम्पियर ओम में, और या फिर चौथा ऑप्शन है किलो वोल्ट एम्पियर में। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा के वी ए में। ये जो आपका के वी ए होता है ये आपकी टोटल पावर होती है, मतलब जितनी भी आपके किसी मोटर से या फिर जिस भी चीज़ से आप पावर देना चाहते हैं। और जो आपका के डब्ल्यू होता है मतलब किलोवाट जो आपका होता है ये आपकी रियल पावर होती है, मतलब जितनी उसे चाहिए होती है। इसके बाद में एट्थ क्वेश्चन है आपका कि डीसी जनरेटर में ब्रूस मुख्य रूप से किस धातु के बने होते हैं। ऑप्शन इसमें आपको गिवन है, पहला ऑप्शन है ग्रेफाइट, दूसरा ऑप्शन है कार्बन, तीसरा ऑप्शन है कॉपर, चौथा ऑप्शन है ये सभी। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा कार्बन। नाइन्थ क्वेश्चन है आपका कि किस प्रकार की मशीनों के परिचालन के लिए दिष्ट धारा का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन इसमें आपको गिवन है, पहला ऑप्शन है एसी मशीन, दूसरा ऑप्शन है डीसी मशीन, तीसरा ऑप्शन है ए व बी दोनों, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा ए व बी दोनों। इसके बाद टेंथ क्वेश्चन है आपका कि डीसी जनरेटर में किसी चालक में एक घूर्णन में उत्पन्न होने वाला औसत बल फ्लक्स में परिवर्तन की दर खालिस्तान होता है। ऑप्शन इसमें आपको गिवन है, पहला ऑप्शन है से अधिक, दूसरा ऑप्शन है से कम, तीसरा ऑप्शन है के बराबर, चौथा ऑप्शन है के व्युत्क्रमानुपाती। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा के बराबर। यहाँ पर आपका फिल इन द ब्लैंक्स में ये आएगा। तो इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है आपका, फील्ड नियंत्रण विधि कहते हैं। ऑप्शन इसमें आपको गिवन है, पहला ऑप्शन है आर्मेचर प्रतिरोध नियंत्रण विधि को, दूसरा ऑप्शन है फ्लक्स नियंत्रण विधि को, तीसरा ऑप्शन है वोल्टेज नियंत्रण विधि को, और चौथा ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा फ्लक्स नियंत्रण विधि को। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है आपका कि निम्न में से किस मशीन का प्रयोग थ्री फेज पावर उत्पन्न करने के लिए किया जाता है। ऑप्शन इसमें आपको गिवन है, पहला ऑप्शन है डीसी मोटर, दूसरा ऑप्शन है डीसी जनरेटर, तीसरा ऑप्शन है एसी मोटर, चौथा ऑप्शन है एसी जनरेटर। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा AC generator. Question number thirteen है आपका कि सीरीज जनरेटर में लोड बढ़ाने पर वोल्टेज खालिस्तान है। ऑप्शन इसमें आपको गिवन है, पहला ऑप्शन है बढ़ता है, दूसरा ऑप्शन है कम होता है, तीसरा ऑप्शन है स्थिर रहता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा स्थिर रहता है।
क्वेश्चन नंबर 14 है आपका, डीसी मशीन में आर्मेचर पटलित किया जाता है। ऑप्शन इसमें आपको गिवन है। पहला ऑप्शन है भंवर धारा हानि को कम करने के लिए, दूसरा ऑप्शन है कॉपर लॉस को कम करने के लिए, तीसरा ऑप्शन है हिस्टेरेसिस लॉस को कम करने के लिए, और या फिर चौथा ऑप्शन है घर्षण को कम करने के लिए। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, भंवर धारा हानि को कम करने के लिए। क्वेश्चन नंबर 15 है आपका कि आर्मेचर में वाइंडिंग का संयोजन होता है। ऑप्शन इसमें आपको गिवन है। पहला ऑप्शन है केवल श्रेणी क्रम में, दूसरा ऑप्शन है केवल समांतर क्रम में, तीसरा ऑप्शन है श्रेणी अथवा समांतर क्रम में, या फिर चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, श्रेणी अथवा समांतर क्रम। के बाद क्वेश्चन नंबर 16 था आपका कि एक डीसी जनरेटर में ब्रूस का तनाव उसके कार्य के लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है। अत्यधिक ब्रूस तनाव से, ऑप्शन इसमें आपको गिवन है। पहला ऑप्शन है मशीन का वेग कम हो जाएगा, दूसरा ऑप्शन है निर्गम वोल्टता कम हो जाएगी, तीसरा ऑप्शन है निर्गम वोल्टता बढ़ जाएगी, और चौथा ऑप्शन है आपका दिक परिवर्तन अतितप्त होगा और सतह घिस जाएगी। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी ही होगा कि दिक परिवर्तन अतितप्त होगा और सतह आपकी घिस जाएगी। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 17 है आपका कि एक डीसी जनरेटर वोल्टेज नहीं दे रहा है तो उसका क्या कारण हो सकता है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है घूमने की दिशा गलत हो, दूसरा ऑप्शन है कम्यूटेटर पर कार्बन ब्रुश संपर्क सही नहीं हो, तीसरा ऑप्शन है रेजिडुअल मैग्नेटिज्म खत्म हो गया हो, या फिर चौथा ऑप्शन है ये सभी। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, उपरोक्त सभी। इसके बाद में एटीन्थ क्वेश्चन है आपका कि फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम में अंगूठा प्रदर्शित करता है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है ईएमएफ, पहला ऑप्शन है उत्पन्न ईएमएफ की दिशा, दूसरा ऑप्शन है चालक के घूमने की दिशा, तीसरा ऑप्शन है चुंबकीय फ्लक्स की दिशा, चौथा ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, चालक के घूमने की दिशा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 19 है आपका, यदि किसी एक डीसी मोटर के सप्लाई टर्मिनल्स को परस्पर बदल दिया जाए तो क्या होगा। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है मोटर डीसी जनरेटर की भांति कार्य करने लगेगी, दूसरा ऑप्शन है मोटर की घूर्णन दिशा परिवर्तित हो जाएगी, तीसरा ऑप्शन है मोटर की घूर्णन दिशा वही रहेगी, या फिर चौथा ऑप्शन है मोटर जल जाएगी। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा कि मोटर की घूर्णन दिशा वही रहेगी। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर ट्वेंटियथ है आपका कि प्रेरण मोटर। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है स्वचालित नहीं होती, दूसरा ऑप्शन है उच्च बलाघूर्ण के साथ स्वचालित होती है, तीसरा ऑप्शन है आपका एक निश्चित बलाघूर्ण जो निर्धारित बलाघूर्ण की तुलना में कम होता है के साथ स्वचालित होती है, और चौथा ऑप्शन है इसका प्रारंभिक बलाघूर्ण शून्य होता है। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा कि एक निश्चित बलाघूर्ण जो निर्धारित बलाघूर्ण की तुलना में कम होता है के साथ स्वचालित होती है। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है आपका, आर्मेचर की आकृति होती है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है बेलनाकार, दूसरा ऑप्शन है वृत्ताकार, तीसरा ऑप्शन है त्रिभुजाकार, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा बेलनाकार। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है आपका, कार्बन ब्रुश तथा ब्रुश होल्डर की आकृति होती है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है वर्गाकार, दूसरा ऑप्शन है आयताकार, तीसरा ऑप्शन है त्रिभुजाकार, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा आयताकार। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है आपका कि लाइन में वोल्टेज पतन की क्षतिपूर्ति करने में प्रयुक्त जनरेटर है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है शंट जनरेटर, दूसरा ऑप्शन है श्रेणी जनरेटर, तीसरा ऑप्शन है कंपाउंड जनरेटर, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा कंपाउंड जनरेटर। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है आपका कि रेलवे डिस्ट्रीब्यूटर सिस्टम में बूस्टर की तरह प्रयुक्त जनरेटर है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है श्रेणी जनरेटर, दूसरा ऑप्शन है शंट जनरेटर, तीसरा ऑप्शन है कंपाउंड जनरेटर और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा श्रेणी जनरेटर। इसके बाद में अगला और आखिरी प्रश्न है आपका कि निम्न में से कौन सी विधि सेपरेटली एक्साइटेड मोटरों की चाल को नियंत्रित करने के लिए उपयोग की जाती है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है आर्मेचर प्रतिरोध नियंत्रण विधि, दूसरा ऑप्शन है फ्लक्स नियंत्रण विधि, तीसरा ऑप्शन है वोल्टेज नियंत्रण विधि और चौथा ऑप्शन है ये सभी। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा वोल्टेज नियंत्रण विधि। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम इतना ही रखते हैं और नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कुछ और important MCQs की। और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि इसी तरह के वीडियोस आपको मिलते रहें।